दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ vivo y53s में आप यहाँ पे screen pinning kaise kar सकते हैं। तो किसी भी एप्लीकेशन को अगर आपको पिन करना है तो यहाँ पे screen pinning करने के लिए आपको क्या करना है, जैसे कि आप यहाँ पे चले जाएंगे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो आपको app pin का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसे ऑन कर देंगे और ओके कर देंगे। ये वाला ऑप्शन भी आपको ऑन रखना है। इसके बाद यहाँ पे आप मिनिमाइज़ कर देंगे या बैक कर देंगे, आपकी मर्जी। और यहाँ पे जिस एप्लीकेशन को पिन करना है उस एप्लीकेशन को यहाँ से ऐसे करके ओपन कर लेंगे। और यहाँ पे ओपन करने के बाद ये जो बीच वाला बटन है आप इस पर मिनिमाइज़ कर देंगे। और screen pinning करके देना है किसी को तो यहाँ पे टास्क बार ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको ये टू डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये टू लाइंस हैं जो आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। ये जो पिन का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे इस टाइप से और गॉट it पे क्लिक कर देंगे। आपकी स्क्रीन जो है पिन हो चुकी है। अब यहाँ पे आप कई जो बैक बटन वगैरह है इससे आप बाहर नहीं जा सकते, आप इसी एप्लीकेशन पे रहेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे screen pinning यूज़ कर सकते हैं। और इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है, टू फिंगर का यूज़ करना है। एक फिंगर को आपको यहाँ रखना है, दूसरे फिंगर को यहाँ रखना है, मतलब एक टास्क बार पे एक बैक बटन पे, दोनों को एक साथ इस टाइप से टैप करेंगे और आपकी होम स्क्रीन आ जाएगी। तो होम स्क्रीन पे आपका लॉक ऐसे कर लेंगे तो यहाँ पे आपका बैक हो जाएगा अब नॉर्मली। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा screen pinning की। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।